दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको मिथुन चक्रवर्ती की Bollywood की एक और ऐसी unreleased movie के बारे में बताने वाली हूँ, जिसमें अपने हैंडसम एंड स्मार्ट mithun da के साथ पहली बार आपको very beautiful and talented AMISHA PATEL screen share करते नजर आने वाली थी और इनके साथ साथ आपको SANJAY DUTT और आदित्य पंचोली जैसे स्टार्स नजर आने वाले थे और विलेन की कमी को पूरा करने के लिए आपको उस टाइम के दो खूंखार एक्टर्स डैनी डैंगजोम्पा और गुलशन ग्रोवर दिखने वाले थे। हालांकि अब ये कहना थोड़ा मुश्किल जरूर होगा कि फ़िल्म में अमीषा का पैर मिथुन के साथ होने वाला था या SANJAY DUTT के साथ, मगर दोनों ही कंडीशन में इन सभी को साथ में देखना हम सभी ऑडियंस के लिए काफी एंटरटेनिंग होता। इसके अलावा इस फ़िल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे संजय गुप्ता। ईयर 2002 में इस फ़िल्म को अनाउंस किया गया था। इस वेरी अट्रैक्टिव और पावरफुल movie का नाम था mastermind. और अब अगर इस movie से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स के बारे में बात करें जो कि इस फ़िल्म को बेहद खास बनाने वाले थे, तो एक तो था इस फ़िल्म का यूनिवर्सल कास्ट कॉम्बिनेशन, जिसमें पहली बार मिथुन और AMISHA PATEL एक साथ दिखने वाले थे और नो डाउट की ऑडियंस को इन दोनों को सिल्वर स्क्रीन पे देखना बेहद अट्रैक्टिव होने वाला था। और देखा जाए तो यही इस फ़िल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था। और फिर फ़िल्म में SANJAY DUTT का होना फ़िल्म को और भी स्ट्रॉन्ग बना रहा था। हालांकि इस फ़िल्म से पहले भी SANJAY DUTT और मिथुन इलाका और जीते हैं शान से जैसी movie में एक साथ काम कर चुके हैं और हम सभी लोग जानते हैं कि जब जब मिथुन और SANJAY DUTT ने एक साथ काम किया है तब तब हमेशा mithun SANJAY DUTT पर काफी ज्यादा भारी पड़े हैं और इन दोनों ही फिल्मों को मिथुन ने केवल अपने ही दम पे हिट कराया था। और वैसे भी डायरेक्टर संजय गुप्ता बेहद स्टाइलिश और पावरफुल क्राइम बेस्ड movies बनाने के लिए मशहूर रह चुके हैं, तो डायरेक्टर संजय गुप्ता के इन्वॉल्वमेंट की बुनियाद पर हम यह मान सकते हैं कि ये फ़िल्म भी एक ज़बरदस्त क्राइम एक्शन थ्रिलर जॉनर पर बेस्ड एक बढ़िया फ़िल्म हो सकती थी। मगर अनफॉर्चुनेटली यह आइकॉनिक प्लान 2002 में प्री प्रोडक्शन के बाद आगे बढ़ ही नहीं पाया और इस फ़िल्म को किसी अननोन रीजन की वजह से बंद कर दिया गया। तो गाइस, mithun, AMISHA PATEL, SANJAY DUTT और आदित्य पंचोली जैसे एक्टर्स से सजी इस mastermind movie के बारे में आप सभी की क्या राय है कि ये फ़िल्म अगर रिलीज होती तो बॉक्स ऑफिस पर क्या गुल खिलाती? हो सके तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। दोस्तों, अगर आपको ये video पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.